सब्सक्राइब करने वाले एक ऐसे क्वेशिन के बारे में कि चाह सप्लिमेंट छोड़ने से वेप्रोटीन चोड़ने से आपका मसल गिर जाता है यानि की बॉड़ी लूज हो जाती है तो यह बड़ा परेशान करता है सवाल लोगों को और कवी सारे लोग तो इसलिए भी पर जैसे थे एक सप्लिमेंट लेने का लेकिन अब नहीं है तो अब छोड़ना बढ़ रहा है तो क्या जो बॉड़ी बनाई है हमने एक सप्लिमेंट खाके एक बॉक्स खाके तो क्या वो खतम हो जाएगी तो यह सवाल का जवाब मैं आज इस में वीडियो में दूंगा आपको and thank you very much guys Himalian Stallion Academy का registration process जो हमें last वीडियो में start किया था बहुत सारे registration हुए है और अगर आप certification करना चाहते हैं at gmail.com पे तो चलिए गाई शुरू करते हैं अच का वीडियो and again अगर आप मुझे इस्टाग्राम में फॉलो नहीं कर रहे हैं तो आप फॉलो कीजिए because हमारा one minute video series, fitness video series चल रहा है अभी तो जो YouTube पे upload नहीं हो रहा है तो अगर आप वो videos देखना चाहते हैं fitness के बारे में तो please Instagram पे ज़रूर फॉलो कीजिए Instagram के link description box में है तो अब बड़ा सवाल कि क्या muscle loss होता है supplementation छोड़ने से तो इसके दो जवाब है और दोनों ही सही है वो ये कि हाँ और ना हाँ इसलिए कि अगर आप supplementation छोड़ते हैं मान लिया जाए कि आप whey protein लेते थे for example और आपने whey protein लेना अब बन कर दिया है किसी भी reason से और दिन भर में आप whey protein दो स्कूप लिया करते थे एक morning में अपने oat meal के साथ और एक workout के बाद एक स्कूप तो total जो आप दो स्कूप लिया करते थे अब वो आप नहीं ले रहे हैं यानि कि उन दो स्कूप में अगर मैं on an average सारे protein powders को अगर देखें तो एक स्कूप में 25 ग्राम के असपास आपका protein होता है तो 50 ग्राम प्रोटीन आपकी डाइट से सीधा-सीधा निकल गया अब अगर आप यहाँ पे 50 ग्राम प्रोटीन को किसी और food sources से नहीं ले रहे हैं और supplement भी आपने छोड़ दिया है तो definitely आपका muscle loss यहाँ पे होगा क्योंकि protein आप नहीं ले रहे हैं और protein ही एक ऐसी चीज है जो आपके muscle को build करती है यानि कि building blocks of muscle is protein protein में आपको amino acids भी मिलते हैं जो आपकी recovery करते हैं जो repair होता है आपके muscle का जो आप जीम के अंदर muscle तोड रहे हैं आइलेट कर रहे हैं उसको घर आके जब आप protein देते हैं तब वो repair होता है और पिछले बार से बड़ा muscle तयार होता है तो वो 50 ग्राम जब आप निकाल रहे हैं और कहीं और से भी नहीं दे रहे हैं तो definitely आपका muscle loss होगा body lose हो जाएगी आपकी तो मालने जाए अगर आपकी daily requirement 1500 ग्राम है जो आपने पता लगाई अपनी maintenance calories को find out करने के बाद और उसके बाद macro setup करने के बाद अब यह जो पूरा process है मैंने already दो वीडियो बनायते हैं कफी पुराने हैं एक देर साल दो साल पुराने आप चेक कर सकते तो उसको find out करने के बाद आप जब यह आपको पता चला कि 1500 ग्राम मेरी requirement है protein की और आप 50 ग्राम उसमें से नहीं ले पा रहे हैं तो definitely muscle loss होगा यहाँ पे अब इसका दूसरा पहली जो यहाँ पे यह आता है कि आपका muscle loss नहीं होगा अगर आप जो 50 ग्राम आपका supplement से गया है weight protein से गया है अगर आप उसको substitute कर ले किसी और food source से जैसे कि आपका chicken आपके eggs आपका पनीर भी हो सकता लेकि पनीर में थोड़ा fat जादा होता है तो आपको fat का भी धियान रखना पड़ेगा उसमें तो 50 ग्राम अगर आपका निकला है weight protein से यानि कि वो 200 calories के आसपास होती है क् 15 to 4 एक ग्राम protein में आपकी 4 calories होती है तो 200 calories हो गई वो तो उन 200 calories को आप किसी protein food source से लेंगे जैसे कि चिकिन तेड़ सो ग्राम आपने chicken ले लिया cooked chicken chicken breast तो उसमें भी आपको करीबन 50-55 के आसपास protein grams मिलेगा यानि कि 200 calories के आसपास और वही चीज़ आप egg white से भी consume कर सकते हैं य लेकिन 50 gram protein लेने के लिए आपको इतना egg whites consume करने पड़ेंगे अगर आप इस चीज़ को alternate कर लेते हैं वे प्रोटीन के अलावा तो आपका कोई muscle loss नहीं होगा ध्यान देने वाली बात है क्योंकि basically आपकी protein की requirement अगर पूरी हो जाती है तो muscle loss की तो बात ही नहीं है वहापे supplement ज calorie deficit और cellpress वाला नहीं चलता system वो इसी लिए क्योंकि आपकी calories जिस food source से गई थी उसी food source से आनी चाहिए यानि कि वही macro आना चाहिए protein अगर आपने निकाला है वे protein तो उसी जगापे protein food source ही आना चाहिए उसकी जगापे आप सिर्फ 200 calories आप carbohydrate से नहीं ले सकते यानि कि दो बनान खालूं protein नहीं ले रहा हूं इसलिए और मेरा muscle loss नहीं होगा तो ये गलत सोचे muscle loss आपका होगा क्योंकि आपको जो protein है वो नहीं मिल पा रहा है उसकी जिगापे carbohydrates से calories मिल रही हो इसी लिए जो macros होते हैं बहुत ही important है यानि आपके protein carbohydrates and fats ये तीनों ही balanced मात्रा वे होने चाहि कुछ carbohydrates का होना चाहिए कुछ fats का होना चाहिए अगर आप सोच रहे हैं कि मैं protein कम कर लूँ और उसको carbohydrates से उसकी calories ले लूँ तो ये नहीं चलेगा मतलब आपका शायद वजन maintain करने में body weight maintain करने में वो शायद helpful हो क्योंकि उतनी ही calories आप लें लेकिन आपका जो muscle loss है वो जरूर होगा क्योंकि muscle को maintain करने के लिए protein के ज़रूत परती जैसे मैंने आपको बहले बताया है यही है final answer कि supplement अगर आप नहीं भी ले पा रहे हैं तो आपको खर्चा तो करना ही पड़ेगा यानि कि chicken, eggs या कोई भी protein source तो आपको लेना ही पड़ेगा दूद भी ले सकते हैं लेकिन आप easily इस चीज़ को balance कर सकते हैं लेकिन अगैन पैसा invest करना ही पड़ेगा चाहे आप protein powders में करें चाहे आप chicken, whole food या जैसे eggs इन सब चीज़ों में करें अगर confusion है तो please comment section में मुझे बताइए and registration चालू हो गया है, मैं Alien Stallion Academy की है तो please registration कीजिए, link जो है description box में है and guys take care, Jeeit Salal, sign off